हेलो बच्चों, कैसे आप सब? फाइनली वी आर लाइव। फटाफट से आप लोग जुड़ जाइए, काफी शानदार लाजवाब क्लास होने वाली है आज। और जैसे कि आप लोगों को बताया था, हम लोग का जो है प्रीवियस ईयर्स का पेपर का सीरीज चल रहा है और फाइनली हम लोग अब तक यहाँ पे 2020 तक हम लोग पहुंच चुके हैं और एक दो ईयर्स हम लोग का 21 22 है ना, उसके बाद 23, उसके बाद तो मजा आ जाने वाला है। उसके बाद हम लोग जो है पूरा महामैराथन क्लास करने वाले हैं, पूरा 2009 से लेकर के 23 तक एकदम फुल स्पीड में पूरा रिवीजन करेंगे एक बार। बाकी आप लोग जो ईयर वाइज वगैरह नहीं देखे, हमने जो है सारे सब्जेक्ट के जो है ईयर वाइज प्रीवियस ईयर बना दिए हैं, वहां पे हम लोग डिटेल से बात करेंगे और जब महामैराथन लेंगे वहां पे सीधा सिर्फ क्वेश्चन और आंसर की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो इसलिए आप लोग जो है एक बार देख लीजिएगा सारे सेशन को, ठीक है। फटाफट से अपने सभी दोस्तों से एक बार शेयर कर दो, जितने बच्चे आप लोग जुड़े हैं एक बार जल्दी से आप लोग शेयर कर देंगे ताकि सबको जो है क्लास में जुड़ सके और सबको जब साथ में रहेगा तो आप लोग को मजा आएगा और मुझे भी मजा आएगा, ठीक है। तो फटाफट से एक बार शेयर कर दो, मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ आप लोग का, क्योंकि अभी तक नोटिफिकेशन किसी को तो जाएगा नहीं, तो आप लोग शेयर कर देंगे। ज्योग्राफी का भी कराइए, बिल्कुल हो जाएगा ज्योग्राफी का भी, दिल नसीब। चलो चिंता नहीं करना आप लोग को, सारे सब्जेक्ट कराऊंगा। हिस्ट्री हम लोग कंप्लीट हो जाने वाला है, एक टेंशन जब खत्म हो जाएगा ना उसके बाद फिर सीधा ज्योग्राफी रहेगा, उसके बाद फिर सीधा पॉलिटिकल साइंस रहेगा, ठीक है। तो पहले हम लोग हिस्ट्री वाला टेंशन खत्म कर देते हैं फटाफट, उसके बाद वो सब भी टेंशन खत्म कर देंगे, ठीक है। फटाफट सबको एक बार शेयर कर दो। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, लगभग सब बच्चे आ गए ना, चलो जी, हम्म सब आ गया, चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। लगभग सही बच्चे जो है क्लास में आ चुके हैं, पधार चुके हैं। अब चलते हैं हम लोग क्लास की शुरुआत करते हैं, ज्यादा टाइम को ना लेते हुए, ठीक है। चलो सब कुछ ठीक है, क्लियर है, बस आप लोग लाइक नहीं करो, एक बार फटाफट से लाइक करो यार, बार बार बोलना पड़ता मुझे लाइक करने के लिए। फटाफट से एक बार लाइक कर दो जल्दी से, जितने बच्चे जुड़े हैं फटाफट से लाइक करो, ठीक है। सेशन को स्टार्ट करते हैं। ये कौन कौन पागल उगल सब कॉल करते रहता है, फ्लाइट मोड कर देना पड़ेगा। चलो करो, आप करते रहो फोन, कितना फोन करता है क्लास के टाइम पे ना, हजार इंसान फोन करता है, ऐसे दिन भर फोन करता तो चैन नहीं मिलता, इस टाइम पे भी फोन करते ही रहेगा, फालतू का मेरा मोबाइल वोबाइल सब हैंग करवा देता है। चलो शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है ना सब कुछ? चलो जी सब कुछ ठीक है, स्टार्ट करते हैं हम लोग, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, नहीं तो आप लोग सोचेंगे इसी में पूरा टाइम हम लोग का खत्म हो रहा है।
हेलो बच्चों, कैसे आप सब? फाइनली हम लोग लाइव आ चुके हैं और आज का क्लास भी काफी जबरदस्त और लाजवाब क्लास होने वाली है। जैसे कि आप में सभी को पता होगा कि हम लोग जो इस सीरीज में स्टार्ट किए हैं इसमें सारे प्रीवियस ईयर्स के पेपर को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे हम लोग डिटेल से प्रत्येक ईयर्स के क्वेश्चन को सोल्यूशन करते हैं और जान पाते हैं किस तरह के प्रश्न एग्जाम में सेट हुए थे और हमें कितने प्रश्न याद है। प्रीवियस ईयर करने से आपको हमेशा जो है मैं बोलता हूँ काफी सारे फायदे हैं, जैसे आपको पता चल पाए किस तरह के प्रश्न एग्जाम में सेट होते हैं, हमको कौन से प्रश्न याद रखना है। दूसरी फायदा ये होता है कि आप अपने को जांच कर सकते हैं कि अब तक मैंने जो तैयारी किया है क्या मेरी तैयारी अच्छी हो पाई है, क्या मैं सारे प्रीवियस ईयर के पेपर को अच्छी तरह से सॉल्यूशन कर पाता हूँ। ठीक है, तीसरा फायदा ये होता है कि यहाँ से जो आप लोग पढ़ते हैं ना तो लगभग 90% प्रश्न सीधे सीधे आपको बोर्ड में देखने को मिलते हैं। एग्जाम में सीधे सीधे नाइन्टी प्रश्न, नाइन्टी परसेंट प्रश्न देखने को मिलते हैं आपको। यहाँ से जो है एक तरह का पूरा रिवीजन होता है और साथ ही साथ आप लोग जो है अच्छे से तैयारी भी कर पाते हैं, जिससे आप एग्जाम में जो भी प्रश्न आता है तो आप इजिली बना पाते हैं। ठीक है, तो इसलिए ये सारे चीजें बेनिफिट है प्रीवियस ईयर्स के। तो हम लोग जो है यहाँ पे आज class twelfth history interview examination 2020 का Question Paper को Solution करेंगे, जिसको हम लोग इतिहास कहते हैं। तो इतिहास का हम लोग पूरा जो Solution करेंगे, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारे चीज आप लोग को दिखाने वाले हैं। तो अच्छी तरह से ध्यान से एंड तक सभी को बने रहना है। और इसी तरह हम लोग हर एक, हर एक सब्जेक्ट के जो है प्रीवियस ईयर जो है कंप्लीट करा रहे हैं। आप लोग प्लेलिस्ट में आकर के चेकआउट कर लीजिएगा कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी और साथ ही साथ इकोनॉमिक्स जो भी सब्जेक्ट हो हम सभी का जो है कंप्लीट कराने वाले हैं। ठीक है, तो चिंता नहीं करना है, ये ईयर वाइज होगा, इसमें डिटेल्स बात करेंगे। फिर उसके बाद एक महामंथन लेंगे जिसमें सारे ईयर का वन शॉट होने वाला है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। उस टाइम पे आपको जो 60 ऑब्जेक्टिव देखने को मिलते थे, कितने? 60 एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव, 27 जो आपको जो है 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन और 8 जो थे आपके 5 मार्क्स वाले क्वेश्चन। कुछ इस प्रकार से पैटर्न था 2020 में। ठीक है, तो चलिए हम लोग सारी चीजों को आज Solution करते समय वही सीमा है जो आप लोग देखते आ रहे हैं आज एग्जाम में। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, काफी लाजवाब शानदार इजी क्वेश्चन है। अकबर का वित्त मंत्री कौन था? डेफिनेटली क्वेश्चन आपको पता होगा, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप लोग प्रीवियस ईयर के सारे रेगुलर वीडियो देखते हो तो आपको पता होगा ये क्वेश्चन कितना बार रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, अकबर का वित्त मंत्री जिसको हम लोग दीवान अशरफ भी कहते हैं, आंसर हो जाएगा टोडरमल, ऑप्शन सी। इसको कब घोषित किया गया था? तो पंद्रह सौ बिरासी को याद रखेंगे। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सी करेक्ट होने वाला है। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी। बहुत अच्छा, जबरदस्त, लाजवाब, बिल्कुल आप लोगों का आंसर सही आ रहा है। क्वेश्चन दूसरा ध्यान से देखिए क्या पूछ रखा हम लोग को, कह रहा है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो है वो कहाँ अवस्थित है? बता दो कि आप लोग, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पूछ रखा, डेफिनेटली सभी बच्चों को पता होगा इसकी दरगाह जो है वो अजमेर में है। ऑप्शन अपना डी बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा, अजमेर। ठीक है, दिल्ली में बात करें तो निजामुद्दीन औलिया दरगाह से रिलेटेड आपको हर बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तीनों क्वेश्चन याद रख लीजिएगा, बिल्कुल आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन फिट होगा। चाहे आपको निजामुद्दीन औलिया पूछे तो दिल्ली बताना है, आज सलीम चिश्ती पूछे तो आगरा बताना है, या फिर आपको फतेहपुर दिया रहेगा, फतेहपुर में ही, आगरा में ही फतेहपुर है। ठीक है, अगर आपको आगरा नहीं दे रहा है तो आपको फतेहपुर दिया रहेगा। ठीक है, ध्यान रहेगा आप लोग को, तीनों क्वेश्चन याद रखना है। निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली, सलीम चिश्ती दरगाह आगरा या फिर फतेहपुर, या और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती दरगाह अजमेर। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी। आगे देखते हैं हम लोग, question नंबर तीसरा देखिए ध्यान से क्या पूछ रखा आप लोगों को, क्या प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहां पर स्थित है, बता दोगे आप लोग? प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर पूछ रखा है, आंसर देगा हम्पी, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थ्री का, ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो जी आगे देखते हैं हम लोग, आगे क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहे हैं हम लोग को, कह रहे कि वास्को डिगामा भारत जो आया था वो कब आया था? वास्को डिगामा भारत आया था चौदह सौ अंठानबे को। अपना आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। चौदह सौ अंठानबे को वास्को डिगामा भारत पहुंचा था, ठीक है। कहां पे आया था? कालीकट जगह था जो कि केरल में है, याद रखेंगे। एक्चुअल में इसको डेट कभी कभी पूछ लेता तो सत्रह मई जो है ज्यादातर केस में मिलते हैं, बीस मई, बाईस मई, चौदह मई, अलग अलग तरह के डेट आपको देखने को मिलते हैं। बात करें वास्को डिगामा की, वास्को डिगामा जो है ये खोज के लिए निकला था चौदह दस मई को, दस मई को दस मई चौदह सौ संतानवे को खोज निकला था। किसकी खोज के लिए निकला था? ये निकला था अमेरिका की खोज के लिए। किसकी खोज के लिए? अमेरिका की खोज के लिए, और गलती से पहुंच गया भारत, ठीक है। तो पहुंचा था कब? चौदह मई, दस मई चौदह सौ संतानवे को निकला था और एक साल के बाद लगभग बीस मई चौदह सौ अंठानवे को यह भारत पहुंचा था, ठीक है। चौदह सौ अंठानवे ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट करना आप लोग को, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछ रखा है। कह रहा है कि मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? मनुस्मृति में जो है कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया? डेफिनेटली आप लोग बता देंगे कि मनुस्मृति में जो है आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है, चाहे मनुस्मृति हो, महाभारत हो, ठीक है, अर्थशास्त्र हो, सभी में जो आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख मिलता है। डेफिनेटली सभी का आंसर ऑप्शन सी पे करेक्ट होना चाहिए। आगे बढ़ते क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? पूना समझौता अपना आंसर होगा ऑप्शन ए, उन्नीस सौ बत्तीस को पूना समझौता होती है। ऑप्शन ए सभी का आंसर चाहिए, ठीक है, पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस, ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेवन पूछ रखा, सर्वप्रथम विजयनगर आने वाले विदेशी यात्री कौन थे? सबसे पहले आ, क्या कहते हैं कि विदेशी यात्री कौन थे जो कि विजयनगर पे आए थे, वो थे निकोलो कॉन्टी। क्या थे? Niccolo Conti. Option A definitely सभी का करेक्ट आंसर चाहिए, बहुत अच्छा, वेरी गुड, सभी ने आंसर ऑप्शन ए पे टिक किया, अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एट पूछ रखा है, जय हिंद का नारा जो कि किसने दिया था? जय हिंद का नारा, तो अपना आंसर होने वाला है सर जय हिंद का नारा पूछ रखा है, सुभाष चंद्र बोस पे टिक करेंगे, ऑप्शन डी डेफिनेटली सभी का आंसर चाहिए। जय हिंद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस। उसी के साथ करो और मरो का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। अब दिल्ली चलो का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। आ, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, इसका भी नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर जिसका नाम था महावीर स्वामी। ऑप्शन अपना डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। महावीर स्वामी ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में एक नया सिद्धांत रखा था जिसका नाम था ब्रह्मचर्य। पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर है। कितने हैं? तेईसवें तीर्थंकर। ऋषभ देव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर याद रखेंगे। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे फिलहाल डी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछ रखा हम लोग को। क्वेश्चन नंबर दस के जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जालियांवाला बाग हत्याकांड, जालियांवाला बाग जो कि पंजाब में है, यह हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। ऑप्शन ए पे आप लोग को करेक्ट करना है। क्वेश्चन नंबर 10 का अपना आंसर ऑप्शन ए डेफिनेटली सभी का करेक्ट आंसर चाहिए। बहुत अच्छा, वेरी गुड, शाबाश। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रखा है। क्वेश्चन ग्यारह करें कि भारतीय संविधान जो है कब लागू हुआ था। जितने बच्चे क्लास में जुड़ रहे हैं सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है, क्लास को एंड तक देखिएगा, कोई भी क्लास छोड़िएगा नहीं, ठीक है। काफी सारे क्वेश्चन जो कि आप लोग को एग्जाम में यहीं से देखने को मिलते हैं, इसलिए आप लोग हल्के में मत लेना। इसलिए आपको रिक्वेस्ट करूंगा जितने भी क्लास में कराया हूँ प्रीवियस ईयर के सारे को आप लोग को प्लेलिस्ट में आकर चेकआउट जरूर करना है, ठीक है। चलो जी, बहुत अच्छा, सभी का आंसर ऑप्शन डी आ रहा है। पूछ रहे भारतीय संविधान कब लागू हुआ, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, जो हम लोग गणतंत्र दिवस जो है प्रत्येक वर्ष मनाते हैं छब्बीस जनवरी को, ठीक है। पूछ सकता है एग्जाम में कि भारत गणतंत्र कब हुआ था, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, या फिर पूछ सकता है आपको भारतीय संविधान कब लागू हुआ था, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। ऑप्शन यहाँ पे डी आप लोग को करेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू के सेवन पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था। ये क्वेश्चन इतना बार एग्जाम में पूछा गया कि आप लोग खुद देख सकते हैं कि कई बार आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चाहे क्वेश्चन आपको पूछेगा तंबाकू तंबाकू के सेवन पर किसने प्रतिबंध लगाया था, या पूछ सकेगा आपको तंबाकू तंबाकू सर्वप्रथम किसने सेवन किया था। दोनों क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछता है। यहाँ प्रतिबंध लगाने के बारे में पूछ रखा है तो जहांगीर मारेंगे जो कि अकबर का बेटा था। अगर आपको सेवन के बारे में पूछेगा तो अकबर मारना है, ठीक है। बाप ने सेवन करना शुरू किया और बेटा ने उस पर प्रतिबंध लगाया था, ठीक है। इस तरह से कुछ आप लोग को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रखा है हम लोग को, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, संथाल विद्रोह कब आरंभ हुआ था। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखने को मिला है, ठीक है। तो चलिए, जो रेगुलर क्लास के आपको पता होगा कितने सारे क्वेश्चन जो कि आपको बार बार देखने को मिलते हैं, इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि ये प्रश्न मुझे हर हाल में एग्जाम में देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अपना आंसर यहाँ पे होने वाला है अठारह सौ पचपन को, ऑप्शन ए। संथाल विद्रोह कब हुआ था, अठारह सौ पचपन। संथाल की एक भूभाग था जिसका नाम था दमेनेकू, इसी के लिए विद्रोह किया था संथाल ने अंग्रेजों के साथ, जिसको संथाल विद्रोह के नाम से जानते हैं। इसके मुख्य नेता सिद्धू और कन्हू थे, ठीक है। जिसमें इसकी जो हार हो गई थी, सिद्धू कन्हू को फांसी दे दी अंग्रेजों के द्वारा, क्योंकि अंग्रेजों के पास जो है आधुनिक हथियार थे, जिसके संथाल की हार हो जाती है। और अंत अठारह सौ पचपन को इसके दो, दोनों भाई को जो है संथाल जो सिद्धू और कन्हू थे, दोनों भाई को अंग्रेज जो है फांसी लगा देती है, ठीक है। एक को सिद्धू को जो पचकठिया बरगद के पेड़ पे, और एक को जो कहा मुझे अभी याद नहीं आ रहा। कर हम लोग को दमेनेकू क्या था, देखो बता दिया आप लोग को, दमेनेकू एक भूभाग था जो संथाल का जमीन था ना। ऑप्शन अपना ए करेक्ट होने वाला है। आगे देखिए क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से सबको पता है समुद्रगुप्त की तुलना, समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है, तो ध्यान देंगे हमारा आंसर का नेपोलियन, ऑप्शन बी। यूरोपीय शासक थे नेपोलियन, इसी की तुलना जो समुद्रगुप्त से की जाती है। ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को बी बताना है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। सभी का आंसर ऑप्शन बी आना चाहिए। बहुत अच्छा, लाजवाब, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन आगे देखिए क्या पूछ रहा है हम लोग को, सिक्सटीन क्वेश्चन हम लोग को, सर की उपाधि जो है किसने वापस की थी, सर की उपाधि जो वापस किसने की थी, बता दो कि आप लोग महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू। सर, सर की उपाधि पूछ रखा है, वो भी क्या पूछ रहा है, किसने वापस की थी। हाँ तो बोले सर यहाँ पे आंसर होगा रविन्द्रनाथ टैगोर। ऑप्शन सी पे आप लोग को फाइनल करेक्ट करना है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन क्या होगा? ऑप्शन सी, ठीक है, बहुत अच्छा, लाजवाब, वेरी गुड। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखिए क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, कह रहा है कि अकबर ने दीन इलाही जो है कब शुरू किया था? अकबर ने दीन इलाही जो है वो कब शुरू किया था? अपना आंसर हो जाने वाला है यहाँ पे पंद्रह सौ बिरासी, कभी कभी पंद्रह सौ इक्यासी भी दिया रहेगा, बस डोंट वरी, अगर आपको इक्यासी दिया है तो इक्यासी मारना है और बिरासी दिया है तो बिरासी मारना है, ठीक है। सभी बच्चे से मैंने रिक्वेस्ट किया था कि आप लोग क्लास छोड़ना नहीं है, लेकिन काफी बच्चे देखते हो कि इधर उधर भागा दौड़ी करना शुरू कर दिए हैं। अरे भागा दौड़ी क्यों करो, क्या मिलेगा भागा दौड़ी करने से आप लोग को, बताओ। आगे देखिए क्वेश्चन पूछ रहा हम लोग को करें कि अस्थायी बंदोबस्त जो है कहाँ लागू हुआ था? सबको पता है अस्थायी बंदोबस्त जो कि बंगाल में लागू हुआ था। ऑप्शन आप लोग को सी पे करेक्ट करना है, कहाँ लागू हुआ था? बंगाल में लागू हुआ था ना। चलो जी बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा हम लोग करें कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर बादशाह जो है वो कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का बादशाह पूछ रखा है कौन था, बता दोगे? तो सर उस टाइम पे भारत का बादशाह जो है बहादुर शाह जफर या फिर बहादुर शाह द्वितीय था, ठीक है। दिल्ली से जो अठारह सौ सत्तावन का नेतृत्व किया था, जिसके दोनों बेटे, दो बेटे और प्लस में एक इसके पोते, तीन के जो है लो आ, इसके तीन पुत्र कह सकते हैं हम लोग, दो बेटे और एक पोते, तीन को जो है हत्या कर देते अंग्रेज ने अठारह सौ सत्तावन क्रांति को। और बहादुर शाह जफर को रंगून भेज दिया था। कहाँ भेज दिया था? रंगून भेज दिया था, जो कि बर्मा में है। और वहीं पर अठारह सौ बासठ को बहादुर शाह जफर की मृत्यु जाती है। इस प्रकार जो बहादुर शाह जफर क्या होता है, मुगल वंश का सबसे अंतिम बादशाह रह जाता है। इसके बाद इसका बेटा वगैरह सब खत्म, तो फिर मुगल वंश भी खत्म, ठीक है। तो समय भारत का बादशाह कौन होता था? बहादुर शाह जफर। ऑप्शन सी पे आपको करेक्ट करना है। आगे देखिए क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, महाभारत का युद्ध सबको पता है, अट्ठारह दिनों तक महाभारत का युद्ध चला था। महाभारत जो कि संस्कृत भाषा में लिखी गई है, महाभारत की रचना वेद व्यास ने किया था। महाभारत जो कि कुरुक्षेत्र के मैदान में लड़ी गई एक युद्ध की कहानी है, ठीक है। पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या अठारह, याद रखेंगे, ऑप्शन बी। ये भी क्वेश्चन काफी इजी क्वेश्चन है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कलकत्ता में अंग्रेजों को किला बंद किला बस्ती के नाम क्या था? तो कलकत्ता में अंग्रेजों ने अपने बस्ती को जो है चारों तरफ से घेर करके रखा था, किला बना के रखा था। उस टाइम पे भारत की राजधानी कलकत्ता हुआ करती, इसलिए अंग्रेज जो है अपना शासन कलकत्ता से चलाया करते थे। उसका नाम जो था फोर्ट विलियम था। ऑप्शन अपना यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन सी। जितने बच्चे बता रखे हैं बिल्कुल डेफिनेटली सभी का जो है राइट आंसर होना चाहिए। आगे बढ़े हम लोग, क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री ध्यान से देखिए क्या पूछ रहे हैं आप लोग को। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को, इब्न बतूता किस देश का यात्री था? इब्न बतूता यानी इब्न बतूता, बता दोगे आप लोग? बताओ फटाफट से। सर साइकोलॉजी के प्रीवियस ईयर्स करवा दीजिए, बिल्कुल सारे का होगा, चिंता मत करो, डोंट वेरी। मैंने आपको कहा दिया है एग्जाम से पहले सबका लगभग मैं कोशिश करूंगा करवा दूं, ठीक है। चलो टाइम है अभी एक मंथ प्लस है, तो साइकोलॉजी दस साल में दस दिन में वो कंप्लीट हो जाने वाला है। ट्वेंटी थ्री देखो यहाँ पे क्या आंसर होगा हमारा आंसर, सो सभी का आंसर आना चाहिए सर। ऑप्शन अपना यहाँ पे सी होगा, मोरक्को हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन आगे पूछ रखा है, कह कि महाभारत की रचना जो है वो किसने की थी, बता दिया आप लोग ने। महाभारत की रचना वेद व्यास ने, ऑप्शन डी। महाभारत जो कि संस्कृत भाषा में लिखी गई ग्रंथ है, याद रखेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन डी पे करेक्ट जा रहा है। आगे देखिए।
आगे क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को, काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? ये भी क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। काशी में जो है हमारा कबीर के जो जन्म हुए थे, ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। डेफिनेटली आप लोग भी आंसर बी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। कुछ ने डी बता रखा है वल्लभाचार्य, जो कि आपका गलत आंसर हो रहा है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 26 देखिए क्या पूछ रखा है, कौन सा आंदोलन जो कि दांडी मार्च से शुरू हुआ था? दांडी मार्च जो महात्मा गांधी ने नमक कानून को तोड़ने के लिए शुरू करते दांडी यात्रा जो गुजरात में है, इसके जो उदय होता है सविनय अवज्ञा आंदोलन का उदय होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। ऑप्शन बी कब होता है? 1930 को, डेट भी याद रखना आप लोग को, ठीक है, याद रहेगा इस क्वेश्चन का answer option B. Question number यहाँ पे 27 करा कि रैयतवारी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ लागू हुआ था? रैयतवारी पर व्यवस्था बता दोगे आप लोग, फटाफट से बताओ। क्वेश्चन नंबर 27 का क्या आंसर है? फटाफट से 27 का जल्दी से आंसर कीजिएगा। वेरी गुड सर, रैयतवारी व्यवस्था पूछ रखा है, अपना आंसर होगा मद्रास। क्या हो जाएगा आंसर? मद्रास, ऑप्शन सी सभी का बिल्कुल डेफिनेटली करेक्ट आंसर चाहिए, बहुत अच्छा, very good very good very good. काफी बच्चे बी बता रखे हैं, बम्बई नहीं होगा, ऑप्शन सी आप लोग को करेक्ट करना है। क्वेश्चन नंबर 28, पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन नहीं आते हैं? डेफिनेटली सभी को पता होगा, बहुत ईजी क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर कीजिए। पुरातत्व के अंतर्गत कौन नहीं आते हैं? दिलनशी कृति सर ज्योग्राफी का पीवाई की क्यों नहीं आ रहा है? सबका आएगा। हम सोच रहे हैं यह ना, हम लोग क्या सोच रहे हैं कि 20 हो गया, 21 है ना, 22 और 23 ये हो जाए, तीन दिन के बाद हम लोग इसका महामंथन क्लास ले लेंगे, हिस्ट्री वाला काम खत्म, उसके बाद ज्योग्राफी पॉलिटिकल साइंस जो भी बचेगा ना सारा फटाफट से क्लियर कर लेंगे, ठीक है, इसलिए इसको जल्दी खत्म करते रहे हम लोग। 28 का जो फटाफट आंसर आप लोग को आना चाहिए, क्या हो जाएगा जी? बोलो सर यहाँ पे साहित्य जो है ना ये एक पुस्तक है, ग्रंथ है, ये तो हम पुरातत्व के अंतर्गत नहीं रख सकते, क्योंकि पुरातत्व का मतलब क्या होता है? जमीन से खोदी गई सामग्री निकालना और निकाल के खोजबीन करना कि इससे हमको कहाँ कब की जानकारी मिलती है। तो पुस्तक से हमको तो जानकारी मिलती है, बट उस जमीन के अंदर से खोद के निकालते नहीं निकालते हैं। तो हमारा साहित्य जो कि पुरातत्व अंतर्गत नहीं होगा, बाकी सारे जो है हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डेफिनेटली ये क्वेश्चन आप लोग बता देंगे, कई बार एग्जाम में पूछा आता है इस तरह क्वेश्चन, भारत के प्रथम राष्ट्रपति और भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, दो क्वेश्चन अक्सर आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। फटाफट से बताइए। चलो जितने बच्चे आप लोग जुड़े हैं ईमानदारी के साथ, अपने ईमानदारी अगर आप लोग एक्चुअल में है तो फटाफट सब कोई लाइक कर दो, लाइक कर दो। मैं देख रहा हूँ काफी बच्चे कमेंट बॉक्स में बोल रहे हैं लाइक और शेयर, लेकिन आप लोग नहीं कर रहे, उसकी बात नहीं सुन रहे हैं। आप लोग लाइक करेंगे फटाफट से जल्दी, जितने बच्चे लाइक नहीं किए। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर सर राष्ट्रपति पूछा का ट्रिक है, ट्रिक क्या है? रा, रा से राष्ट्रपति और रा से राजेंद्र प्रसाद, ये हमारा ट्रिक है, याद रखेंगे। प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद, प्रथम प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री में प आता है ना, और पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू में प आता है, जवाहरलाल नेहरू है, फिलहाल इसका नाम क्या है पूरा? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र में रा से राजेंद्र प्रसाद और रा से सॉरी रा से राष्ट्रपति, रा से राजेंद्र प्रसाद। ये छोटी सी ट्रिक है, आप लोग को ट्रिक के माध्यम से याद रखेंगे, कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। आगे देखते हैं।
रामानंद के शिष्य जो है वो कौन थे? रामानंद के शिष्य पूछ रखा है, बता दो कि आप लोग रामानंद के शिष्य रैदास बिल्कुल होगा, धन्ना एवं पीपा बिल्कुल होगा, कबीर, इनमें से सभी फिलहाल आपको आंसर डी पे करेक्ट करना है, इनमें से सभी क्वेश्चन नंबर थर्टी का, ठीक है। बहुत अच्छा, very good very good very good. चलो जी, हाँ, सब कोई जो अपने अपने सब्जेक्ट का डिमांड करे, मुझे देखने को कोई सर होम साइंस का बोल रहे हैं, कोई ज्योग्राफी का सर, कोई पॉलिटिकल का, तो कोई इकोनॉमिक्स का, तो अलग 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 सब्जेक्ट का, सबका कराएंगे, चिंता क्यों कर रहे हो आप लोग? तो हमेशा क्लास में जुड़ रहे हैं, जो सब्जेक्ट करा रहे हैं कम से कम उसका तो पहले कर लो, उसके बाद होगा। मुझे भी ध्यान है कि वो सारे भी सब्जेक्ट है, क्या मुझे पता नहीं है, लेकिन आप लोग के लिए जब जो सब्जेक्ट अभी हो रहा है इसको तो कवर कर लो, उसके बाद हम लोग आएंगे। बता दिया आप लोग को, फिर वही चीज आप लोग कमेंट कर लो। अशोक किस वंश का था सर? अशोक मौर्य वंश का, ऑप्शन बी मौर्य वंश का तीसरा शासक था अशोक, ऑप्शन इस क्वेश्चन का सभी का बी आना चाहिए, ठीक है। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप लोग को भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन जो है वो कौन थे, बताओ। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन था? पुर्तगाली, बिल्कुल सर आंसर ऑप्शन नहीं होगा, पुर्तगाली प्रथम यूरोपियन थे, ठीक है। कब आया था? चौदह सौ अंठानबे। एक्चुअल में ये भारत नहीं आ रहा था, एक्चुअल में कहाँ आ रहा था ये? तो एक्चुअल में अमेरिका की खोज में निकला था बेचारा, अमेरिका की खोज में निकला था, बट गलती से ये भारत पहुंच चुका था। कब निकला था? दस मई को। कब निकला था? दस मई चौदह सौ संतानवे को ये अमेरिका की खोज में निकला था और ये बीस मई चौदह सौ अंठानवे को पुर्तगाली जो है यात्री भारत आ पहुंचा था। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? अर्थशास्त्र पता है आप लोग को, अर्थशास्त्र जो कि कौटिल्य द्वारा लिखित ग्रंथ है, जिसमें हमको मौर्य वंश के बारे में जानकारी मिलती है। आंसर होगा कौटिल्य, ऑप्शन डी, जिसको हम लोग चाणक्य भी कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं। ये भी चीजें आप लोग को याद रखना, ठीक है। चलो जी, वेरी गुड। हाँ, कुछ बच्चे का कमेंट आ रहा है, क्या आ रहा है? लॉन्ग कमेंट है सर, हिस्ट्री का इतना अच्छा परसेंटेज हो गया है कि आज जाएंगे हिस्ट्री में तो पचास में पचास, बिल्कुल पचास में पचास तो आना ही चाहिए हिस्ट्री में, तो पचास में पचास जो अगर पचास में पचास नहीं लाया तो फिर समझो कि हो रहेंगे एक एक को। पर हिस्ट्री में तो पचास में पचास होना ही चाहिए, क्योंकि हिस्ट्री में तो कुछ क्वेश्चन नहीं है, कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, इतना क्वेश्चन है ना कि मुझे लगता है कि इतना आपकी तैयारी हो गई होगी हिस्ट्री में। मैं जो अपने सोच में बता रहा हूँ, आप लोग अगर हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं तो हंड्रेड में हंड्रेड आना चाहिए पूरा, क्योंकि आपको ऑप्शन दिया होगा ना, पूरा हंड्रेड का हंड्रेड आना चाहिए एग्जाम में। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, देखो ये क्वेश्चन आ चुका है और ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में देखने को मिल रहा है। देख लो आप लोग, जब भी जितना भी सेट करा रहा हूँ प्रीवियस ईयर्स का, लगभग सेट में ये मिल रहा है मुझे। और ये क्वेश्चन आप लोग जिंदगी भर कमजोरी है, जिंदगी भर आप लोग जो गलत करते रहते इस क्वेश्चन को, पता नहीं जो क्यों नहीं आप लोग समझते, मुझे समझ नहीं आ रहा है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, अपना आंसर होने वाला है यहाँ पे लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन बी पे आप लोग को करेक्ट करना है। जितने बच्चे बी बता रखे हैं डेफिनेटली आपका आंसर सही होगा। और मुझे पता है इसमें से काफी बच्चे ऑप्शन ए की तरफ भी भागेंगे, ठीक है। चलो देखता हूँ कि कौन कौन ए की तरफ भागे। हाँ, रुखसाना खातून ए की तरफ गया हुआ है जी। एंड कौन है ये?
एसम एक तरफ गया हुआ है, सोनी कुमारी ऑप्शन ए बता रखे हैं, दिल नसी ए बता रहे हैं। यही देखो यही हाल आप लोग का हो रहा है, दिल नसी कैसे क्या कर रही है। हाँ इतना इजी क्वेश्चन को ऐसे मिस्टेक कर रहे हो। चौंतीस नंबर क्वेश्चन का एक ऐसे बता रहा हूँ, प्रथम पूछ रखा, प्रथम गवर्नर जनरल स्वतंत्र भारत के प्रथम पूछ रखा है, नोट भारतीय पूछ रखा है, सिर्फ प्रथम पूछ रखा है। और प्रथम में सी राजगोपालाचारी कैसे मार रहे हो मुझे समझ नहीं आ रहा, पगला जाओगे। ये क्वेश्चन को मैं हर बार जो आप लोग को समझाता हूँ, लेकिन हर बार वही गलती आप लोग कर रहे हो, हर बार सेम गलती मुझे समझ नहीं आ रहा है। प्रथम भारतीय पूछता तब सी राजगोपालाचारी मानना है, सी राजगोपालाचारी अंतिम थे ना कि प्रथम थे। प्यार से आप लोग को समझाना पड़ेगा तब आप लोग को समझ में आएगा, ठीक है। सब कोई जो आंसर ऑप्शन ए लगा रहे थे, चलो कुछ बच्चे भी बता रहे हैं, बहुत अच्छा। आपको प्रथम पूछे तो आग बंद करके लॉर्ड माउंटबेटन मारना है प्रथम, अगर अंतिम पूछे तो सी राजगोपालाचार्य। यहाँ पे कंफ्यूज सबसे बड़ा जो पैदा होता है वो ये होता है, अगर आपको प्रथम भारतीय पूछता है तभी आपको सी राजगोपालाचारी मारना है, और अंतिम ब्रिटिश पूछता है तभी आपको लॉर्ड माउंटबेटन मारना है, ठीक है। बट इस तरह एग्जाम में बहुत ही कम मिलते हैं, आपको एग्जाम मिलते हैं प्रथम और अंतिम। प्रथम पूछे तो लॉर्ड माउंटबेटन, अंतिम पूछे तो सी राजगोपालाचारी, किस्सा खत्म तमाम। इसमें तो कुछ समझ में आया, मतलब कुछ कंफ्यूज की बातें नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन आगे पूछ रहे क्या हम लोग को क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, मोहनजोदड़ो का उत्खनन जो है किसने कराया था बताओ। मोहनजोदड़ो का उत्खनन जो है किसने कराया था बताओ फटाफट से। महेश कुमार, सातवाहन राजवंश, अरे रो रहा है क्या जी महेश कुमार, सातवाहन राजवंश क्या बोल रहा है। मैं मोहनजोदड़ो का उत्खनन जो कराया था हमारा जगह आर डी बनर्जी, ऑप्शन आपका सी करेक्ट होगा उन्नीस सौ बाईस को, है ना, उन्नीस सौ बाईस को। आगे बढ़े क्वेश्चन, क्वेश्चन आगे पूछ रहा है हम लोग को, कह रहा है कि गुरु नानक का जो जन्म जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो तलवंडी में हुआ था, जिसका नाम अभी नानका नगर पड़ा है। ये कहाँ पे? ये पाकिस्तान में। ये क्वेश्चन जो है कई बार एग्जाम में आपको पूछे जा रहे हैं। आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को भारत के संविधान का पिता जो है किसे कहा जाता है? भारतीय संविधान का पिता सबको पता होगा, ये पिता जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कहते हैं, और इसी को भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी कहते हैं, और प्रथम कानून मंत्री भी थे, और आपके साथ ही साथ कौन थे, चलो रहने दो। सच्चिदानंद सिंह की बात करें तो ये अवस्था अध्यक्ष थे, और राजेंद्र प्रसाद जो कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, तृतीय बौद्ध संगीति जो है वो कहाँ पे हुई थी बताओ आप लोग। थर्टी एट का अपन लोग क्या आंसर करेंगे, तृतीय बौद्ध संगीति जो हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? तो ये हुई थी पाटलिपुत्र में, प्रथम भी पाटलिपुत्र में, तृतीय भी पाटलिपुत्र में, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं क्वेश्चन थर्टी एट का ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन थर्टी नाइन का कि उनचालीस उनचालीस में क्वेश्चन करा हम लोग को, इंडिका जो है मैं किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है बता दो कि आप लोग इंडिका का पूछ रखा है, उनचालीस का अपन लोग क्या आंसर फटाफट बताओ। थर्टी नाइन का क्या आंसर करेगा। चलो जी सर इंडिका पूछ रखा है, काफी इजी क्वेश्चन है, मेगस्थनीज, इंडिका में मेगस्थनीज है ना, इंडिका का लेखक कौन होगा, मेगस्थनीज। चलिए आगे देखते हैं।
question यहाँ पे पूछ रखा हम लोग को इंडिया गेट का निर्माण, ये भी क्वेश्चन आप लोग कंफ्यूज होते हैं, इंडिया गेट का निर्माण पूछे तो आप लोग उन्नीस सौ ग्यारह मारते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर चालीस का क्या होगा, उन्नीस सौ ग्यारह होगा, बताओ फटाफट से। इंडिया गेट पूछ रखा है और देखने को मिल रहा है यहाँ पे ऑप्शन सी मार रहे हैं। हाँ मुझे पता था आप लोग ऑप्शन सी मारेंगे एंड काफी बच्चे उन्नीस सौ ग्यारह उन्नीस सौ ग्यारह धर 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 से मार रहे हैं। ऑप्शन ए जगह उन्नीस सौ इकतीस, ठीक है। इंडिया गेट पूछ रखा है, not gateway of India, gateway of India पूछता तभी आपको उन्नीस सौ ग्यारह मारना है, ठीक है। इंडिया गेट पूछ रखा तो उन्नीस सौ इकतीस, क्लियर है। चलो याद रखेंगे, मिस्टेक आप लोग को नहीं करना है, सोच समझ से आंसर करना है जी, इतना इजी इजी क्वेश्चन कैसे मिस्टेक कर दोगे। हम्म चलो आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन आगे पूछ रहे हम लोग को कह रहा है कि हड़प्पा जो है वो किस नदी के नाम से, हड़प्पा पता आप सबको, हड़प्पा जो है रावी नदी, इसमें भी बच्चे कंफ्यूज है, कभी कभी सिंधु भी मारते हैं। हड़प्पा क्या पूछता, हड़प्पा सभ्यता पूछता तभी आपको सिंधु मारना है। कह रहा है हम लोग को कि आ, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी, बता दोगे लोग। 42 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कौन इसमें से एक्सपर्ट है जो मुझे सही आंसर देते हैं इस क्वेश्चन का। फटाफट से बताओ, मैं तेरा मैं थोड़ा आप लोग का कमेंट देख रहा हूँ। 42 नंबर क्वेश्चन बताओ एक बार, सबको लाइक कर दो तो जितने बच्चे जुड़े हैं बताओ। हम्म आलिमा वेरी गुड। चलो सत्रह सौ इकहत्तर, हाँ एक ही बच्चे, एक दो बच्चे जो आंसर सही कर रहे हैं एंड बाकी बच्चे जो कि मिस्टेक कर रहे हैं। आप लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय, तो यहाँ सत्रह सौ इकहत्तर कहाँ से मारो, सत्रह सौ तिहत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सत्रह सौ तिहत्तर, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ, बट इनमें से कोई नहीं दिया हुआ है ना, तो इनमें से कोई नहीं क्यों नहीं मारेंगे। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का। क्या होगा, ऑप्शन डी, ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। काफी बच्चे इकहत्तर इकहत्तर मार रहे हैं। हाँ क्या होगा आप लोग का, यही से तैयारी है। आगे बढ़े हम लोग, आगे क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 43, आईने अकबरी जो है किसने लिखा था? आईने अकबरी जो कि अकबरनामा का भाग है, और ये लिखे थे अबुल फजल। किसने लिखा था? अबुल फजल। ऑप्शन अपना सी बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते क्वेश्चन, आगे पूछ रहे हम लोग को कांग्रेस की स्थापना जो होती है वो कब होती है? कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी को होती है। ऑप्शन अपना सी बिल्कुल करेक्ट होगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, वेरी गुड। आगे देखते क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग को श्वेतंबर और दिगंबर का संबंध जो है किस धर्म से है? श्वेतंबर और दिगंबर का संबंध पूछ रखा, अपना आंसर क्या होगा सर बताओ फटाफट से। ये जगह जैन धर्म, ठीक है। श्वेतंबर दिगंबर दो संप्रदाय थे जैन धर्म के, ठीक है। तो बोले सर ये हमारा ऑप्शन डी होगा, श्वेतंबर जो कि सफेद वस्त्र का धारण करते थे, दिगंबर जो कि बिना वस्त्र के। ये चीज आप लोग को पता है ऑलरेडी। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन आगे पूछ रखा हम लोग को कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा दो आंसर होगा हमारा सुभाष चंद्र बोस, है ना। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस। साथ ही साथ जो है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस। उसके बाद और कौन नारा था? जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस। और कौन था बताओ?
नहीं पता? चलो याद करो। अठारह सत्तावन के विद्रोह को किसने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था? चलो काफी शानदार क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन भी अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं। अठारह सत्तावन की क्रांति को किसने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, ये वर्ड याद रखना, जैसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पूछे तो अपना आंसर जाएगा वी डी सावरकर की तरफ। वी डी सावरकर जी ने कहा था, ऑप्शन अपना ए बिल्कुल करेक्ट होगा। अगर आपको पूछता अठारह सत्तावन के विद्रोह को किसने एक राष्ट्रीय विद्रोह कहा था तो फिर आंसर होता कार्ल मार्क्स। क्या होता? Karl Marx. आगे बढ़े हम लोग, आगे क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को कह रहा है कि हरिहर एवं बुक्का जो है किस वंश के शासक थे? तो ये दोनों मिलकर के किया था, हरिहर और बुक्का संगम वंश, क्योंकि दोनों संग है और संग से मतलब संगम, दोनों मिलकर के विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था तेरह सौ छत्तीस को ना। तो अपना आंसर क्या होगा? संगम वंश, अड़तालीस का आंसर ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन पूछ रहे क्या हम लोग को कि शहीद आजम जो है किसे कहा जाता है? शहीद आजम बता दो कि आप लोग उनचास का क्या आंसर होगा। तो उनचास का जो अपना आंसर होने वाला है ना वो क्या हो जाएगा बताओ? शहीद आजम, वेल डन, वेरी गुड। अपना आंसर होगा हमारा सरदार भगत सिंह। शहीद आजम किसको कहते हैं? सरदार भगत सिंह को जो है शहीद आजम कहा जाता है। इन्होंने कहा था देश के बदले दी गई फांसी को जो है सबसे अच्छी मृत्यु माना गया है। प्रयाग प्रशस्ति की जो रचना जो किसने किया था बताओ? प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति जो कि एक स्तंभ है, क्या एक खंबा है, है ना। ये कहाँ पे खंबा है? इलाहाबाद में है। इसमें क्या है लिखा हुआ है किस चीज के बारे में? गुप्त वंश के बारे में। स्पेशल किसके बारे में? तो स्पेशल लिखा गया समुद्रगुप्त के बारे में। और ये लिखा था कौन? तो लिखा था हरिसेन ने, है ना। ऑप्शन यहाँ पे होगा प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने किया था? हरिसेन ने किया था। किसने करवाया था? तो समुद्रगुप्त ने करवाया था। समुद्रगुप्त ने करवाया था, किया था किसने? हरिसेन। दो क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछने को मिलता है कि प्रयाग प्रशस्ति की रचना जो है किसने किया था? हरिसेन। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने करवाया था? तो समुद्रगुप्त ने, याद रहेगा। और प्रयाग प्रशस्ति हमको किस वंश की जानकारी मिलती है? तो गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। कह रहा हम लोग को कि प्लासी का युद्ध जो लड़ा गया था वो कब लड़ा गया था बताओ? प्लासी का युद्ध इक्यावन का अपन लोग का आंसर जो होगा वो सत्रह सौ सत्तावन को, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी पे आप लोग को टिक करना है। क्वेश्चन कह रहा है हम लोग को मीरा जो किसकी भक्त थी? मीरा जो है कृष्ण की भक्त थी। किसकी भक्त थी? कृष्ण की भक्ति। बावन का अपना का आंसर ऑप्शन बी पे आना चाहिए। आगे देखते क्वेश्चन, कोल विद्रोह के नेता कौन थे? कोल विद्रोह के नेता तिरेपन का कोल विद्रोह के नेता बुद्धो भगत। कौन थे? बुद्धो भगत। आगे देखिए क्वेश्चन कह रहे हम लोग को हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो सबसे बड़ा नगर सबको पता है, अपना आंसर होगा मोहनजोदड़ो, ऑप्शन ए। ठीक है, आगे देखते क्वेश्चन। क्वेश्चन आगे पूछ रहा है हम लोग को उन्नीस सौ बीस में कौन सा आंदोलन आरंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ बीस में आ, सविनय अवज्ञा तो नहीं होगा, असहयोग आंदोलन होगा, ऑप्शन बी। सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस को, है ना। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस को, पता है सभी को।
चलो जी, और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 को। सारी चीजें आप लोग को पता होना चाहिए। आगे बढ़ते क्वेश्चन आगे पूछ रहे हम लोग को क्वेश्चन नंबर 56, सैनिकों द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाली राइफल का नाम था वो क्या था? एनफील्ड था। क्या नाम था? एनफील्ड राइफल। ऑप्शन ए पे आप लोग करेक्ट करना है 56 का अपना answer option A definitely correct answer होने वाला है, ठीक है। चलिए और कुछ क्वेश्चन है, आप लोग लगता है आज क्लास में थक गए होंगे, कोई नहीं, बस आपका खत्म होने वाला, थकावट दूर होने वाली है। चलो और चार पांच क्वेश्चन करिए। कह रहे हम लोग को ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? सर ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। ऑप्शन डी पे टिक करना आप लोग को, है ना। आगे देखे क्वेश्चन, आगे देखिए कह हम लोग को रानी लक्ष्मीबाई का जन्म जो है कहाँ हुआ था? सर इसका जन्म की बात पूछ रखा है तो काशी में इसका जन्म होते हैं, झांसी की रानी कहलाती है, है ना। ऑप्शन अपना यहाँ पे बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन 59 करा कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? प्रथम युद्ध काफी इजी क्वेश्चन है, प्रथम युद्ध 1526, ऑप्शन अपना बी करेक्ट होने वाला है। आगे देखते हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन होने वाला है इस सेट का, लास्ट क्वेश्चन। अठारह सत्तावन के दौरे के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? कई बार ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला एग्जाम में, फटाफट से आंसर करिएगा जल्दी से तेजी से। पाम स्टम्प ऑप्शन हमारा बिल्कुल सी करेक्ट होने वाला है। तो हम लोगों ने इस सेट में कितने क्वेश्चन किया है? तो 60 एमसीक्यू किया है। कितने? 60 एमसीक्यू। चलो फटाफट से आप लोग लाइक करो। अब चलते हैं हम लोग सब्जेक्टिव की तरफ। सब्जेक्टिव जो कि आपको होमवर्क देना है और ईमानदारी के साथ आप लोग को होमवर्क तैयार करना है। होमवर्क बनाएंगे तभी आपकी रिवीजन अच्छे से होगी। अगर आप लोग होमवर्क नहीं प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो एग्जाम में जो है मार्क्स समझो कि लाना भूल जाओ पूरा। 450 प्लस मार्क्स लाना चाहते हैं तो डेली आप लोग होमवर्क जितना प्रैक्टिस करिए, लिखने के प्रैक्टिस करिए, तभी एग्जाम में पूरा कॉपी लिख पाएंगे। नहीं तो पता चला टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाए, नहीं आप दिमाग में कोई क्वेश्चन ऐसा आए तो बना पाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होता है कि दिमाग एग्जाम हॉल में आकर के आपको दिमाग काम नहीं करता कैसे बनाए, तो वो डेली का प्रैक्टिस अभी से करके रखेगा तभी होगा, ठीक है। तो काफी बच्चे बोलते हैं कि सर जो आप दे रहे क्वेश्चन उसका सोल्यूशन दे दीजिए, होमवर्क नहीं दीजिए, तो ये आपकी गलतफहमी है। आपको होमवर्क देना है और ईमानदारी के साथ बनाना है, ठीक है। चलो कितना आंसर आप लोग सही कर पाया बताओ तो एक बार। 60 में से कितने बच्चे सही कर पाए? 50, 60 में 60, क्या बात है, अच्छी बात है। चलो पीएनजी मोटिवेशन 59 बता रहे हैं, 50 में 47 बता रहे हैं, 50 का हम लोग तो 60 क्वेश्चन किया ना। सब्जेक्टिव क्वेश्चन, चलो सब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहे हैं आप लोग को होमवर्क, इसको स्क्रीनशॉट लेना है और आप लोग को पूरा ईमानदारी के साथ होमवर्क बनाना है, ठीक है। एक बार सबको लाइक करते तो टोटल बच्चे जितने बच्चे जुड़े हैं 100 प्लस लाइक करो फटाफट से, जल्दी से तेजी से। इतना कुछ कर रहे हैं लेकिन आप लोग को तो ऐसे ही लाइक कर देना चाहिए। इतना मेहनत करने के बाद भी अगर आप लोग लाइक शेयर नहीं करते हैं, बताओ आप लोग के साथ क्या किया जाए, मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए, क्लास बंद कर दिया जाए, बताओ। इतना कुछ करने के बाद आप लोग जो है लाइक शेयर वगैरह कुछ नहीं करते हैं। सना सारा बोल रहे हैं जीरो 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 सर जी, हट, क्या बोल रही है, बिल्कुल भी कुछ क्वेश्चन नहीं बना पाया, ऐसा कैसे हो सकता है। देखो हम लोग क्वेश्चन करा है कि वीर कुंवर सिंह एक संक्षिप्त परिचय दीजिए, उसके बाद है सुगुण एवं निर्गुण भक्ति में अंतर बताना आप लोग को, झूम खेती के बारे में आप क्या समझते हैं, ठीक है। उतार लीजिए सारे या फिर आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अल बरूनी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। भारत का संविधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को ही क्यों लागू किया गया था? दांडी मार्च का उद्देश्य क्या है? अस्थायी बंदोबस्त से आप क्या समझते हैं? ले लिया आप लोगों ने, इधर ले लो आप लोग। भारत आने वाले दो विदेशी यात्रियों का उनके यात्रा वृत्तांतों का नाम लिखें। चंपारण सत्याग्रह की एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। चलो ग्यारह तक आप लोग इसमें ले लिया। इधर आप लोग बारह से लेकर के पंद्रह तक लोग, काफी थक गया मैं, खड़ा रह करके बैठना पड़ेगा थोड़ा सा। चलो जी, हम्म दिख रहा है ना आप लोग को? आगे देखो इधर हम लोग का सोलह से लेकर के अट्ठारह तक स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिए। उसके बाद उन्नीस से लेकर के बाईस तक फटाफट से लीजिए, टेक के स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लिया। आगे दे दो इधर तेईस से लेकर के छब्बीस तक फटाफट से ले लिया। आगे देखते थे हम लोग सत्ताईस ले लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको अट्ठाईस ले लेना है। उसके बाद इधर ले लो उनतीस से लेकर के बत्तीस तक, चलो हो गया। उसके बाद इधर ले लो तैंतीस से लेकर पैंतीस तक, क्योंकि पैंतीस तक ही आपको पूछा गया था, है ना। हो गया पूरा क्लियर। चलो जी ठीक है, तो क्लास हम लोग यहीं तक एंड करते हैं। किसी को कोई दिक्कत तो पूछ सकते हैं, बाकी नहीं दिक्कत तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, डेली रेगुलर क्लास कीजिए, ठीक है। चलो कौन है, क्या बोल रहे हैं जी? रो रहे हैं काफी तेजी के साथ। सातवाहन वंश के संस्थापक कौन थे? महेश कुमार बोल रहे हैं। सातवाहन वंश के संस्थापक नहीं पता, सिमुक थे, सिमुक। सर ब्लू टिक दीजिए। आनंद क्या मिलेगा ब्लू टिक पे? जो शेयर करेंगे ब्लू टिक देने पे आप लोग दूसरे को ब्लॉक करते रहते हैं, नहीं देना है आप लोग को। PNG motivational, I am new student, चलो कोई नहीं, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो, नहीं है तो। Zoya Sana very nice classes sir, चलो वेरी नाइस क्लासेस, तो आपको उसके लिए थैंक यू। इन करें ऐसा क्लास, ठीक है।
यस सर दे दीजिए। अरे महेश कुमार कायला इतना रो रहा है? अरे आंसू टपक टपक के मेरा कमेंट बॉक्स भर जाएगा, फालतू का नदी लग जाएगा और सब डूब के मर जाएगा। बता दिया ना सिमुक, सिमुक बताया ना। चलो क्लास को एंड करते हैं, बाय सभी को, टेक केयर, मिलते हैं अगली क्लास में। तो के लिए जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching.